भाई और बहनों, असम और देश की सुरक्षा के लिए आप सबका योगदान अभूतपूर्व है। दशकों से अटके हुए एक महत्वपूर्ण फैसले पर अमल के लिए आप सभी जो प्रयास कर रहे हैं, उसको आने वाली पीढ़ियां गौरव के साथ याद करेगी। बराक वैली के साथ-साथ असम के कोने-कोने से जो संदेश जाएगा, वो पूरे देश के भविष्य को अलौकिक करने वाला है। यहां से एक स्पष्ट संदेश जाएगा कि भारत के लिए अपने नागरिकों की सुरक्षा, अपने नागरिकों का सम्मान और अपने नागरिकों की समृद्धि सर्वोपरि है। साथियों, मैं यहां आप सभी को ये भरोसा दिलाने के लिए आया हूं कि national register of citizenship NRC आपको फिर से भरोसा देता हूं, कोई भी हिंदुस्तानी नागरिक, कोई भी भारतीय नागरिक उसमें से नहीं छूटेगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। आपको मेरी बात पर भरोसा है? पूरा भरोसा है? आपके इतने आशीर्वाद हैं तो ये सब होके रहेगा। आप में से अनेक लोगों को इस पूरी प्रक्रिया के दौरान दिक्कतें आई हैं, कुछ कठिनाइयां हुई हैं, कुछ चिंता रही है, मुझे इसका पूरा पूरा एहसास है। लेकिन दशकों से लटका ये फैसला अगर जमीन पर उतार पा रहा है तो इसके पीछे आप सभी का त्याग और समर्पण, यही उसकी सबसे बड़ी ताकत है।
मैं श्रीमान सर्बानंद सोनोवाल जी की सरकार को, उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूं। वो तमाम चुनौतियों के बावजूद इस बड़े काम को अंजाम तक पहुंचाने में जुटी हुई है। सामान्य नागरिकों को कम से कम परेशानी हो, सबकी सुनवाई हो, इसके लिए निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। साथियों, एनआरसी की पूरी प्रक्रिया आसान हो, इसके लिए हमने सुप्रीम कोर्ट से विशेष आग्रह किया था। सरकार ने relief eligibility certificate, camp inmate certificate और अन्य सरकारी रसीदों, नोटिस, सरकारी आदेशों को भी नागरिकता के क्लेम के लिए स्वीकार करने को कहा था। और मुझे खुशी है कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के इस आग्रह को माना, जिससे लाखों लोगों की मुश्किलें आसान हुई है।